आज के Defence Update वीडियो में दो सबसे बड़ी अपडेट के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो पहली अपडेट है वो AMCA fighter jet को लेकर एक बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है। इसके अलावा दूसरी अपडेट Kaveri Engine को लेकर हम डिस्कशन करने वाले हैं कि क्या A L thirty one engine के बेस पे Kaveri Engine को डेवलप किया जा सकता है। इसके अलावा अलग-अलग क्वेश्चन होंगे Kaveri Engine के रिलेटेड, तो इसी के बारे में डिटेल से डिस्कशन करने वाले हैं। तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे डिफेंस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें और कमेंट सेक्शन में जय हिंद जय भारत जरूर लिखेगा। तो आज के Defence Update वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहली update AMCA next generation fighter jet को लेकर आ रही है। तो अभी फिलहाल ADA, AMCA और तेजस मार्क टू के ऊपर काम कर रहा है। तो ADA के द्वारा एक टेंडर रिलीज़ किया गया है जो कि AMCA और तेजस मार्क टू के लिए जो आयरन बर्ड फैसिलिटी है उसके लिए है। अब आपके भी मन में सवाल उठ रहे होंगे कि यह आयरन बर्ड फैसिलिटी होती क्या है और उसमें क्या होता है। तो जो आयरन बर्ड फैसिलिटी होती है उसमें फाइटर जेट के जो फ्लाइंग कंट्रोल सिस्टम होते हैं उनके ऊपर टेस्ट ट्रायल किया जाता है। यानी कि AMCA और जो तेजस मार्क टू है उनके फ्लाइंग कंट्रोल सिस्टम के ऊपर testing in iron bird facility में होने वाली है। तो AMCA के लिए जो अलग-अलग कंपोनेंट है और पार्ट्स है वो तो अलग-अलग तौर पे डेवलप किए जा रहे हैं और उनकी टेस्ट ट्रायल तो होगी, पर एक तरह से वो सभी कंपोनेंट को कंबाइन करके उनके टेस्ट ट्रायल किए जाएंगे। यानी कि सभी कंपोनेंट एक साथ सही से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं और उनमें अगर कोई माल फंक्शनिंग होगी तो उनको रिपेयर किया जाएगा। तो इन आयरन बर्ड फैसिलिटी में इस तरह की फ्लाइट कंट्रोल टेस्टिंग होती रहती है। इस टेंडर में जो भी सिलेक्ट होगा वो आयरन बर्ड फैसिलिटी को बना के ADA को सौंप देगा और ADA अपनी मशीनरी सेटअप करके AMCA और तेजस मार्क टू के ऊपर ऐसे टेस्ट ट्रायल करेंगी। हम वीडियो के नेक्स्ट अपडेट के बारे में बात कर लेते हैं जो कि जेट इंजन को लेकर आ रही है। तो भारत बहुत टाइम से A L thirty one engine को ऑपरेट कर रहा है जो कि भारत के दमदार फाइटर जेट यानी कि S U thirty M K I में लगता है। तो इस A L thirty one engine को भारत मेंटेन भी करता है। इसके अलावा इस जो इंजन को असेंबल करना होता है वो भी भारत में ही होता है। तो क्यों ना A L thirty one engine को बेस करके ही भारत अपना एक इंजन डेवलप करे या Kaveri Engine में जो फॉल्ट्स है उसको सॉल्व करे। तो इसके पीछे सबसे बड़ी वजह यह है कि जो A L thirty one engine है वो एक तरह का पावरफुल इंजन है। तो भारत के जो सभी फाइटर जेट प्रोजेक्ट है कि तेजस मार्क टू, टेड बी एफ और AMCA, तो यह सभी फाइटर जेट प्रोजेक्ट में भारत पावरफुल इंजन के बजाय एफिशिएंट इंजन का यूज़ करने वाला है। तो ये पावरफुल इंजन और एफिशिएंट इंजन क्या है? तो जो फाइटर जेट के इंजन होते हैं वो मेनली दो टाइप के होते हैं, एक है पावरफुल इंजन और दूसरा है एफिशिएंट इंजन। तो इन दोनों को अलग-अलग पर्पज़ से बनाया जाता है। तो जो पावरफुल इंजन होता है वो साइज़ में बड़ा और ज़्यादा थ्रस्ट पैदा करता है, क्योंकि इस इंजन से ज़्यादा पावर और ज़्यादा रेंज कवर करनी रहती है। इसके अलावा इसका मैक्सिमम एम होता है कि ज़्यादा पेलोड को कैरी किया जाए, यानी कि जो पावरफुल इंजन होते हैं वो हैवी कैटेगरी के फाइटर जेट में यूज़ किए जाते हैं, जैसे कि S U thirty M K S U thirty five और एफ फिफ्टी। इसके अलावा जो एफिशिएंट इंजन होते हैं वो साइज़ में छोटे और कम थ्रस्ट को प्रोड्यूस करते हैं। जो एफिशिएंट इंजन होते हैं वो पावरफुल इंजन के मुकाबले कम फ्यूल को कंजप्शन करते हैं और एफिशिएंट इंजन का यूज़ लाइट से लेकर मीडियम कैटेगरी के फाइटर जेट में यूज़ किया जाता है। तो भारत अभी फिलहाल लाइट से लेकर मीडियम कैटेगरी के फाइटर जेट बना रहा है। इसके अलावा भारत रशिया के साथ कोलेब्रेशन क्यों नहीं कर रहा फाइटर जेट इंजन को लेकर? तो जो रशिया की मास्टरी है वो पावरफुल इंजन में ज़्यादा है। तो रशिया के जो इंजन है A L thirty one, A L forty one, इसके अलावा इजडेलिया इंजन भी एक पावरफुल इंजन है। और रशिया के जो एफिशिएंट इंजन है जो कि जे एफ सेवेंटी में लगते हैं, इसके अलावा मिग ट्वेंटी नाइन में भी यह R D ninety three engine लगते हैं, वो उतने ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है। इसी वजह से भारत रशिया के साथ फाइटर जेट इंजन को लेकर कोलेब्रेशन नहीं करा। इसके अलावा भारत अमेरिकी कंपनी प्रेट एंड विटनी के साथ भी कोलेब्रेशन क्यों नहीं करा? तो प्रेट एंड विटनी भी पावरफुल इंजन बनाती है, एफिशिएंट इंजन इतने ज़्यादा नहीं बनाती। अगर भारत को पावरफुल इंजन बनाने की ज़रूरत पड़ी तो डेफिनेटली भारत रशिया के साथ कोलेब्रेशन करेगा, पर अभी फ़िलहाल भारत को ज़रूरत है एक बेहतर एफिशिएंट इंजन की जो कि वेस्टर्न कंट्री से मिल सकता है। तो इन तरह के एफिशिएंट इंजन में अमेरिकी कंपनी जीई, इसके अलावा फ्रांस की कंपनी साफरन और ब्रिटेन कंपनी रोल्स रॉय बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। इसी वजह से भारत इन फॉरेन कंपनियों की तरफ देख रहा है। कई लोग पूछते हैं कि क्यों ना भारत रशियन इंजन की रिवर्स इंजीनियरिंग करके एक फाइटर जेट के इंजन को डेवलप करे। तो कोई देश दूसरे देश को हथियार देता है तो उसके ऊपर ट्रस्ट होता है। इसके अलावा यूज़र एग्रीमेंट के ऊपर भी साइन करवाता है कि हथियार के साथ कोई छेड़खानी ना हो। इसके अलावा जो रिवर्स इंजीनियरिंग है वो हंड्रेड परसेंट पॉसिबल नहीं है, क्योंकि इंजन के मामले में सेम टू सेम चीज़ कॉपी नहीं हो सकती। इसके अलावा जो रशियन इंजन है वो पावरफुल इंजन है, ना कि एफिशिएंट इंजन। तो अगर भारत को इंजन टेक्नोलॉजी चाहिए होगी तो रशिया के साथ कोलेब्रेशन करके भी इंजन को डेवलप किया जा सकता है। तो वीडियो अच्छा लगे प्लीज़ सब्सक्राइब my channel.